नमस्कार दोस्तों, मैं बाबूराम पटेल आप सबका अपने YouTube channel biology zone में आज एक बार फिर स्वागत करता हूं। तो दोस्तों चलिए देख लिया जाए परीक्षा की अंतिम घड़ी में आज जो प्रश्न होने वाले हैं, बहुत ज़्यादा प्रश्न आज होने वाले हैं मेरे दोस्त। तो आप सभी लोग बने रहिए, बिल्कुल डटे रहिए और आज के प्रश्न तो मज़ेदार ही हैं, दमदार हैं। तो चलिए देख लिया जाए पहला प्रश्न क्या कह रहा है मेरे भाई। कह रहा है कि ऐसी जातियाँ जिनका वितरण बहुत सीमित होता है उनको क्या कहते हैं। ऐसी जातियाँ जिनका वितरण बहुत सीमित होता है उन्हें क्या कहते हैं। वितरण कैसा हो, सीमित हो। कह रहा विश्वव्यापक कहते हैं। अब विश्वव्यापक कहेंगे नहीं, सीमित है ना। कह रहा स्थानिक कहेंगे, कह रहा अंतर्जनित कहेंगे कि इनमें से कोई नहीं। ठीक है, तो इसका राइट क्या होगा आंसर, इसका होगा स्थानिक कहेंगे। क्या कहेंगे मेरे दोस्त, उसको कहेंगे इंडेमिक स्पीसीज कहते हैं। ठीक है, अब इंडेमिक क्यों कहेंगे, क्योंकि देखिए ऐसी जातियां जिनका वितरण बहुत सीमित होता है उन्हें हम एंडेमिक कहते हैं। ठीक है, जैसे स्थानीय या जो है स्थानिक पक्षी कह लीजिए या स्थानिक जीव कह लीजिए, जंतु कह दीजिए, समझ रहे हैं, अथवा हानिकारक जो है बैक्टीरिया इत्यादि हो सकते हैं, समझ रहे हैं। तो चलिए आज का दूसरा क्वेश्चन क्या कह रहा है, दूसरे प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। दूसरा प्रश्न देखिए कह रहा है कि निम्न में से कौन सी मृदा कपास के उत्पादन के लिए सबसे उपयुक्त होती है। कौन सी ऐसी मिट्टी जो है कपास के लिए सबसे ज्यादा उपयुक्त होती है। कह रहा है कि लाल मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी, काली मिट्टी, मरुस्थली। तो इसका सही उत्तर क्या होगा, बिल्कुल काली मिट्टी ही ज्यादा उपयुक्त होगी, ब्लैक। ठीक है, ब्लैक। काली मिट्टी में ज्यादा ही जानते हैं कपास बढ़िया होती है, समझ रहे हैं, क्योंकि कपास एक महत्वपूर्ण रेशा फसल है, जानते हैं रेशा फसल है जिसका महत्व भारत ही नहीं पूरे विश्व में है। किसका, कपास का महत्व, समझ रहे हैं, क्योंकि इसे सूत्री जो सूती वस्त्र हैं इसी से बनाए जाते हैं, उसका ये मूलभूत आधार ही होता है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर हम 3 की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 क्या कह रहा है इसको देखें। कह रहा है क्वेश्चन नंबर 3 में कौन सा पक्षी उत्तर प्रदेश का प्रादेशिक चिन्ह है। कह रहा है उत्तर प्रदेश का कौन सा ऐसा पक्षी है जो प्रादेशिक चिन्ह है। कह रहा है मोर है कि ग्रे पैलकिल है कि सारस क्रेन है कि फेरी ब्लू बर्ड है। अब इसका सही उत्तर क्या है मेरे भाई, इसका राइट देखिए, मोर तो क्या है, ये तो राष्ट्रीय पक्षी है, राष्ट्रीय पक्षी है, समझ रहे हैं, लेकिन यहाँ प्रादेशिक चिन्ह पूछ रहा है तो इसका राइट आंसर है सारस क्रेन। क्या है मेरे भाई, इसका उत्तर है सारस क्रेन। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 4 की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 क्या कह रहा है इसको भी देख लिया जाए। 4 नंबर, अब 4 नंबर में यहाँ क्या कह रहा है, कह रहा है कि निम्न में से किस एक पादप समुच्चय का सामाजिक वानिकी में इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, किसका जो है एक समुच्चय सामाजिक वानिकी में इस्तेमाल किया जाता है। कह रहा है कि आम, पीपल, नीम, पोइनसीटिया, कह रहा है यूकेलिप्टस, आम, बरगद, यूफार्बिया, सुबबूल, यूकेलिप्टस, कैजुराइना, बांस। ठीक है, सुबबूल, बरगद, केला, नारियल। तो इसका सही उत्तर क्या है, इसका सही उत्तर है सी। ठीक है, क्या है मेरे भाई, इसका सही उत्तर है सी, समझ रहे हैं, सी इसका राइट आंसर है। क्यों, क्योंकि सामाजिक वानिकी में जो सबबूल, यूकेलिप्टस, कैजुराइना, बांस, इन सभी का जो है पादप समूहों का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, क्योंकि ये तेजी से बढ़ने वाले पादप होते हैं। क्या होते हैं, बहुत तेजी से बढ़ने वाले ये पादप होते हैं तथा कम पानी में भी अच्छी वृद्धि कर जाते हैं, समझ रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 5 की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 5 क्या कर रहा है इसको देखिए।
कह रहा निम्न में से कौन सा मानवीय क्रियाकलाप परितंत्र को न्यूनतम हानि पहुंचाता है? मतलब किसको न्यूनतम? परितंत्र को। कह रहा है कौन सा क्रिया मानवीय क्रियाकलाप ऐसा है जो परितंत्र को न्यूनतम हानि पहुंचाता है, ऐसा कह रहा है, समझ रहे हैं। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? कह रहा है जैविक खेती है, स्थानांतरित कृषि है, शहरी प्रसार है कि अनुवांशिक इंजीनियरों से निर्मित पादपों की खेती है। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर है मेरे भाई, इसका सही उत्तर है जैविक खेती, ठीक है, जैविक खेती इसका राइट आंसर है, organic farming is the right answer. आप जानते हैं कि जैविक खेती से परितंत्र को सबसे कम ही हानि पहुंचेगी, समझ रहे हैं, या आप कह सकते हैं कि जैविक खेती जो होती है परितंत्र के लिए लाभदायक भी होती है, क्योंकि इसके द्वारा जैव विविधता को भी बढ़ावा मिलता है। किसको? बायोडाइवर्सिटी को भी क्या मिलता है? बढ़ावा मिलता है। या भूमि, जल तथा वायु के उपयोगी तत्वों को नष्ट करने के बजाय इनमें संतुलन बनाए रखने का भी कार्य करती है। क्वेश्चन नंबर 6 की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 6 क्या कह रहा है? कह रहा है जड़ ग्रंथियों में सहजीवी नाइट्रोजन स्थिरीकरण के लिए एटीपी का स्रोत क्या है? अब बताइए, कह रहा है एटीपी का स्रोत क्या है? जड़ ग्रंथियों में सहजीवी नाइट्रोजन स्थिरीकरण के लिए एटीपी का स्रोत क्या है? कह रहा है फेरेडॉक्सिन है कि पायरुवेट है कि मैलेट है कि हाइड्रोजिनेज है। इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है मेरे भाई, इसका सही उत्तर है पायरुवेट, ठीक है, बी इसका सही उत्तर है। कौन सा? Pyruvate is the right answer. आप जानते हैं, ठीक है, क्योंकि पायरुवेट ही एटीपी का क्या है? स्रोत है नाइट्रोजन स्थिरीकरण में, समझ रहे हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 7 की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 7 क्या कह रहा है? कह रहा है निम्नांकित में से कौन सा अमीनो अम्ल सल्फर युक्त है? कौन सा अमीनो एसिड कैसा है? सल्फर युक्त है, ऐसा कह रहा है। कौन सा अमीनो एसिड सल्फर युक्त है? इसका सही उत्तर क्या होगा मेरे भाई? कह रहा है कि प्रोलाइन है कि ग्लूटामिक अम्ल है कि मेथियोनिन है कि एलेनाइन है। इसका सही उत्तर क्या है? इसका राइट आंसर है, इसका राइट आंसर है मेथियोनिन, ठीक है, C is the right answer, methionine इसका सही उत्तर। देखिए मेथियोनिन जो है, अब मेथियोनिन हो गया, सिस्टीन हो गया, होमोस्टीन हो गया, टॉरिन हो गया, सल्फर युक्त अमीनो एसिड होते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 8 की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 8 क्या कह रहा है, इसको देखिए जरा। कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस पौधे से छोटी इलायची प्राप्त होती है? मतलब बड़की इलायची नहीं, कह रहा है छोटकी इलायची किससे प्राप्त होती है? छोटी वाली, समझ रहे हैं, आप लोगों ने खाया भी होगा। कह रहा है किससे प्राप्त होती है छोटी इलायची? कह रहा है एमोमम सबुलेशन से, करक्यूमा लौंगा से, कि एलेटेरिया कार्डामोमम से, कि पाइपर नाइग्रम से? पाइपर नाइग्रम। इसका सही उत्तर क्या है मेरे भाई? इसका राइट आंसर क्या होगा? किससे प्राप्त होता है? तो ये प्राप्त होता है एलेटेरिया कार्डमोमम से, ठीक है, एलेटेरिया कार्डामोमम से, ठीक है, प्राप्त होती है। इसका सही उत्तर है सी। आप जानते हैं कि जो छोटी इलायची है ये इसी से प्राप्त होती है, समझ रहे हैं। और यह किसका, किस फैमिली का है? जिंजीबरेसी कुल का पौधा है। कौन? छोटी इलायची। आइए, यह इस पौधे के छोटे छोटे फलों के छिलके में छिपे बीजों से प्राप्त होती है। और इसमें बहुत मज़ेदार खुशबू भी होती है और स्वाद भी होता है। और इसको क्या कहते हैं? इसको मसालों की रानी कहते हैं। क्या कहते हैं मेरे भाई? इसको कहते हैं मसालों की रानी कहते हैं, समझ रहे हैं। चलिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? क्वेश्चन नंबर 9 की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 9 कह रहा है कि मूंगफली के तेल में, किसके तेल में, समझ रहे हैं, मूंगफली के तेल में निम्नलिखित में से क्या नहीं पाया जाता? क्या नहीं पाया जाता मूंगफली के तेल में? कह रहा है एसिटिक अम्ल नहीं पाया जाता, ओलिक अम्ल, लिलोलिक अम्ल, पामिटिक अम्ल, लिनोलेनिक अम्ल कहिएगा, मैं तो बोल ही देता हूं ऐसा। इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर है एसिटिक एसिड, क्योंकि इतना सिरका में होता है ना, तो मूंगफली में कहाँ से पैदा हो जाएगा? मूंगफलियाँ खट्टी आती है का, ऐसा तो है नहीं, समझ रहे हैं। तो इसका राइट आंसर क्या हो गया? Acetic acid. चलिए क्वेश्चन नंबर 10 क्या कह रहा है, इस क्वेश्चन नंबर 10 की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 10 को देखिए जरा। अब कह रहा है 10 नंबर में बैक्टीरिया में रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज का समान क्या कार्य है? रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज इन बैक्टीरिया, इसका फंक्शन क्या है भाई? कह रहा है बैक्टीरिया में। अब इसका कार्य क्या है? कह रहा है कि यहाँ पर कह रहा है to excise the remove in introns from HRNA, कह रहा है to polymerase nucleotide to form RNA, to cleave and modify DNA, to remove primer from Okazaki fragment. इसका राइट आंसर होता है डीएनए को काटना और परिवर्तित करना। क्या काम होता है? डीएनए को काटना और परिवर्तित करना। तो इसका सही उत्तर क्या है? सी इसका सही उत्तर है, समझ रहे हैं। और यह बैक्टीरिया में क्या होता है? यह बैक्टीरिया में प्राकृतिक रूप से पाया जाता है, यह जो है, समझ रहे हैं, क्योंकि यह एंजाइम एक न्यूक्लिक अम्ल को एक विशिष्ट स्थान से क्या करता है? काटता है। और इसका उपयोग कहाँ होता है? इसका उपयोग जेनेटिक इंजीनियरिंग में डीएनए को काटने में किया जाता है, समझ रहे हैं। क्वेश्चन नंबर अब 11 की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 11 क्या कर रहा है? कह रहा है ह्यूमुलिन है। ह्यूमुलिन क्या है? ह्यूमुलिन is the, कह रहा कार्बोहाइड्रेट है कि वसा है कि हाइब्रिडोमा है कि प्रोटीन है? तो ह्यूमुलिन क्या है? तो ह्यूमुलिन हम आपको बता दें, इसका राइट आंसर क्या है? प्रोटीन। इसका सही उत्तर क्या है? प्रोटीन। ह्यूमुलिन क्या है? एक प्रकार की प्रोटीन है, समझ रहे हैं। आनुवांशिक इंजीनियरिंग अर्थात कह सकते हैं कि ह्यूमुलिन जो होता है आनुवांशिक जेनेटिक इंजीनियरिंग अर्थात जैव प्रौद्योगिकी द्वारा तैयार किया गया इंसुलिन हार्मोन है। क्या है? इंसुलिन एक प्रकार का हार्मोन होता है, समझ रहे हैं। और यह एक प्रकार का क्या है? प्रोटीन हार्मोन है। इसमें दो पॉलीपेप्टाइड श्रृंखलाएं ए तथा बी होते हैं, जिन्हें प्रयोगशाला में एस्चेरिया कोलाई मतलब ई कोलाई बैक्टीरिया के द्वारा संबंधन करके तैयार करके आपस में डाइसल्फाइड बंधों द्वारा क्या किया जाता है? जोड़ दिया जाता है। चलिए क्वेश्चन नंबर 12 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 12 क्या कर रहा है इसको देखिए। कह रहा है कि कृत्रिम रूप से बैक्टीरिया के संवर्धन द्वारा तैयार प्रथम हार्मोन कौन था? समझ रहे हैं, कृत्रिम रूप से first hormone produced artificially by culturing bacteria is, पहला कौन सा था ऐसा कह रहा है। तो कह रहा है कि इंसुलिन, थायरॉक्सिन, टेस्टोस्टेरॉन, एड्रेनालिन। तो इसका राइट आंसर क्या है? इंसुलिन था। कौन सा? Insulin. A is the right answer, insulin. ठीक है, अगला क्वेश्चन देख लीजिए। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है उसको भी देख लेते हैं मेरे दोस्त। 13 नंबर का क्वेश्चन कह रहा है कि प्रकाश संश्लेषण में प्रकाश ऊर्जा का कितना प्रतिशत उच्च पौधों द्वारा उपयोग किया जाता है? प्रकाश संश्लेषण में प्रकाश ऊर्जा का, किसका? प्रकाश ऊर्जा का कितना परसेंट उच्च पौधों द्वारा उपयोग किया जाता है? कह रहा है कि 10%, 50%, 100% की 1 या 2%। तो इसका सही उत्तर क्या होगा मेरे भाई? इसका राइट आंसर क्या होगा इसको देख लीजिए और बिल्कुल बताइए। देखिए अब हम आपको बता दें इसका सही उत्तर क्या होगा। अब यहाँ पर इसका जो राइट आंसर, वैसे तो लिंडेमान का 10% चलता है, वो तो पिरामिड में चलता है, लेकिन यहाँ पर राइट आंसर है डी, 1 या 2%। कितना? 1 या 2% इसका राइट आंसर है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है उसको, उसकी तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 14 की तरफ कह रहा है गन्ने में रेड राट रोग किससे होता है? गन्ने में रेड राट रोग किससे होता है, ऐसा कह रहा है। कह रहा है एस्परजिलस से, कि कोलेट्राइकम से, कि सिस्टोपस से, कि फाइटोप्थोरा से। ठीक है, तो किससे होता है? इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर है कोलेट्राइकम से। किससे? कोलेट्राइकम से। ठीक है, क्योंकि गन्ने में रेड राट जो होता है वो रोग कोलेट्राइकम फैलकेटम से होता है। किससे? कोलेट्राइकम फैलकेटम से। और यह एक कौन सा जनित रोग है? एक फंगल डिजीज है। कैसा है? फंगल डिजीज है ये। ठीक है, क्वेश्चन नंबर हम 15 की तरफ बढ़ते हैं कि क्वेश्चन नंबर 15 क्या कह रहा है, इसको देखते हैं। कह रहा है कि पाइनस के एक विकसित पराग कण में होता है। पाइनस के एक विकसित परागकण में क्या होता है, ऐसा कह रहा है। कितनी कोशिकाएं होती हैं विकसित परागकण में? कह रहा है 2 कोशिकाएं होती हैं, 3 कोशिकाएं, 4 कोशिकाएं कि 5 कोशिकाएं, कितनी होती हैं? तो यहाँ इसका राइट आंसर क्या होगा? यहाँ राइट आंसर है सी। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 16 की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 16 क्या कह रहा है? कह रहा है पैलियोजोइक महाकल्प में किन वनस्पतियों का वर्चस्व था? ले, ऐसा कह रहा है पैलियोजोइक महाकल्प में किन वनस्पतियों का वर्चस्व था, ऐसा कह रहा है। किन वनस्पतियों का वर्चस्व था? कह रहा है कि साइकेडोफिलिकेल्स में, कार्डेटेलिज में, कि बेनिटाइटेलिज में, कि कोनिफरेज में। ऐसे gymnosperm flora in Palaeozoic was represented by Cycadofilicales, Cordaitales, Bennettitales, Coniferales. इसका सही उत्तर क्या है मेरे भाई? इसका राइट आंसर है कोनिफरेल्स। क्या? कोनिफरेल्स इसका सही उत्तर है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। 17 नंबर का क्वेश्चन क्या कह रहा है? कह रहा है कि संख्या का पिरामिड उल्टा होता है। संख्या का पिरामिड देखिए, अगर ऐसे बन गया पिरामिड, ठीक है, तो सीधा हो गया। इसमें नंबर देखेंगे हमेशा, समझ रहे हैं, नंबर अगर ऐसे बन गया तो इसे कहेंगे उल्टा, समझ रहे हैं, उल्टा। अगर देखिए यहाँ पर संख्या सबसे ज्यादा है, नीचे सबसे ज्यादा है और ऊपर कम है, तो ये सीधा बनेगा। और संख्या नीचे कम है ऊपर ज्यादा है तो कैसा हो जाएगा? उल्टा बन जाएगा, समझ रहे हैं। अब जैसे हम आपको बता दें, जैसे मान लीजिए कि जंगल में एक बड़ा सा वृक्ष होता है, उस पर कई चिड़िया होती है, चिड़िया के ऊपर कई जू चीलर खटमल हो जाते हैं, ढेर सारी संख्या हो जाती है, तो ये उल्टा हो जाता है संख्या का पिरामिड, समझ रहे हैं, संख्या का पिरामिड जंगल वाला। अब यहाँ कह रहा है तालाब के परितंत्र मामले में नहीं, तालाब के परितंत्र में तो कैसा होता है संख्या का पिरामिड? सीधा होता है, समझ रहे हैं, क्योंकि बड़ी मछली वाली संख्या कम होती है, सबसे छोटे नान नान होती है जिसकी ज़्यादा होती है। गन्ने के परितंत्र मामले में जी बिल्कुल गन्ने में तो है, सही है, समझ रहे हैं, किसमें? गन्ने में। कह रहा है रेगिस्तान के परितंत्र में, रेगिस्तान में तो नहीं है। कह रहा है घास परितंत्र में, घास परितंत्र में कैसा है? इसमें जो संख्या का पिरामिड है किसमें? घास परितंत्र में मेरे दोस्त कैसा होगा, समझ रहे हैं। अब घास परितंत्र में देखेंगे तो उसको खाने वाले जो धीरे धीरे खरगोश, फिर उसके बाद कम भेड़िया, उसकी संख्या कम हो जाएगी, सीधा हो जाएगा। और रेगिस्तान के तो क्या मामला ही नहीं आता है, तो इसका राइट आंसर क्या समझेंगे? यहाँ राइट आंसर है बी, समझ रहे हैं, कौन सा? B is the right answer, समझ रहे हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, इसकी तरफ बढ़ लेते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, 18 नंबर का कह रहा है। 18 नंबर में यहाँ पर ध्यान दीजिए कि निम्नलिखित पौधों से सामान्य रेशे प्राप्त किए जा सकते हैं केवल एक के अतिरिक्त, वह है, मतलब इसमें कह रहा है किसके अलावा जो है, यानी किसके अलावा समान रेशे प्राप्त किए जा सकते हैं। कह रहा है कि गॉसिपियम कपास, इसके द्वारा तो प्राप्त किया जाता है। कह रहा है लीनस यूसिटालिस्मम से, समझ रहे हैं, तो इससे भी मेरे दोस्त इससे भी तो प्राप्त किया जाता है, समझ रहे हैं। और कह रहा है कि कोकस न्यूसीफेरा, इससे भी प्राप्त किया जाता है, कोकस न्यूसीफेरा। कह रहा है लाइकोपर्सिकान एस्कुलेंटम, भैया ये तो टमाटर है, लाइकोपर्सिकान एस्कुलेंटम, और जानते हैं सोलेनेसी कुल का पौधा है, तो इससे कहीं रेशे प्राप्त होगा नहीं, इससे नहीं होगा। तो इसका सही उत्तर क्या हो गया? इसका सही उत्तर हो गया बी, समझ रहे हैं। चलिए अगला क्वेश्चन क्या करा है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर हम 19 देखते हैं। कह रहा है इफेड्रा से प्राप्त होने वाले एल्केलॉइड इफेड्रिन का उपयोग किस रोग में होता है? देखिए अब एक बात तो यहाँ ऐसे भी बन गया कि इफेड्रा से क्या प्राप्त होती है, इफेड्रिन प्राप्त होती है, समझ रहे हैं। लेकिन इफेड्रिन जो प्राप्त होती है इसका उपयोग कहाँ होता है, किस रोग में? कह रहा है पेचिस में होता है, कि दस्त में होता है, कि अस्थमा में, कि कॉलेरा में। तो इसका राइट आंसर क्या है? इसका राइट आंसर है सी, अस्थमा में यूज होता है। किसमें? अस्थमा में यूज होता है, क्योंकि जानते हैं कि ये जो इफेड्रा है, साइकस पाइनस, इफेड्रा, ये सब किसमें है, वेलेवेट्स या नीटम, ये सब जिम्नोस्पर्म है, समझ रहे हैं। इससे एक महत्वपूर्ण एल्केलॉइड जो इफेड्रिन प्राप्त होती है <coughs> इसी का उपयोग होता है अस्थमा में। अगला क्वेश्चन नंबर 20 क्या कह रहा है, इसको भी देख लीजिए। 20 नंबर कह रहा है एड्स होने का कारण, एड्स होने का कारण क्या है? अब भैया जो ही लोग जो है इधर उधर बकलोल टाइप के घूमेंगे ना, उन्हीं को हो जाएगा एड्स, ऐसे नहीं हो जाएगा। असुरक्षित यौन संबंध बनाने से होता है, आप जानते हैं एड्स। इस समय कोरोना वायरस के कारण एड्स हुआ है, बेचारा HIV virus तो फीका पड़ गया है, समझ रहे हैं, जितना भयानक कोरोना वायरस आ गया है। देखिए कह रहा है एड्स होने का कारण है, क्या कारण? कह रहा है T4 lymphocyte की कमी, उच्च रक्तचाप, राइबोफ्लेविन की कमी, जीवाणु संक्रमण। तो मेरे दोस्त इसका राइट आंसर न तो जीवाणु संक्रमण है, न तो ब्लड प्रेशर है, न तो इसकी कमी है, T4 lymphocyte की कमी। और जानते हैं जब एड्स हो जाता है उस समय जो है प्रतिरोधकता धीरे धीरे क्या होने लगती है, शरीर की कम होने लगती है। T4 lymphocyte में क्या होने लगती है, कमी होने लगती है। इसका सही उत्तर क्या हो गया, ए। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है, क्वेश्चन नंबर 21 कह रहा है किसे महिला मेंडल कहा जाता है? लीजिए आप पुरुष मेंडल नहीं, महिला मेंडल किसे कहा जाता है, ऐसा भी क्वेश्चन आ गया। <coughs> कह रहा है बारबरा मैकक्लिंटन को, कि अर्चना शर्मा को, इंदु हिदुजा को, कुर्तिस को, किसको कहा जाता है? इसका राइट आंसर क्या है मेरे दोस्त? ठीक है, देखिए हम आपको बता दें इनका जो है योगदान है बहुत ज़्यादा है। किसका योगदान? जो मैक क्लिंटक हैं, बारबरा मैक क्लिंटक हैं, अर्थात is the right answer इसका क्या है? लेडी मेंडल कौन है? बारबरा मैक क्लिंटॉक हैं, समझ रहे हैं। <coughs> मक्के में जो है ACDS system सर्वप्रथम बारबरा मैकक्लिंटॉक के द्वारा ही 1950 में खोजा गया था, समझ रहे हैं। और इन्हीं को कहा जाता है क्या, इन्हें मेडल, लेडी मेंडल भी कहा जाता है, सब मेडल नहीं लेडी मेंडल कहा जाता है इनको, समझ रहे हैं। और इनको जो है एक नोबेल पुरस्कार भी दिया गया था 1983 में, 1983 में इनको नोबेल पुरस्कार भी दिया गया था, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है, 22 नंबर का क्वेश्चन, उसको देख लेते हैं। 22 नंबर का कह रहा है निम्न में से किन पौधों में स्पैडिक्स बहुत से स्पेथ से घिरे होते हैं?
स्पेत से, स्पैडिक्स किसमें स्पेत से घिरे होते हैं? कह रहा है प्लांटेन में कि मक्का में कि लिली में कि अदरक में, तो किसमें घिरे होते हैं मेरे भाई? इसमें देखिए स्पैडिक्स के द्वारा किसमें घिरे होते हैं? मक्का में। किसमें? मक्का में। आप जानते हैं ना, जैसे एक टोपी जैसा केला में होता है, कभी केला वाला वो निकाल करके देखा, केला टोपी बनाया है सरकार नहीं बनाया होगा ना, हम लोगों ने तो बहुत बनाया था। उसी तरीके से इसमें घिरा होता है मक्का में भी, ठीक है, मक्का में भी घेरे रहता है पूरा जो है, कौन स्पेथ घिरा रहता है स्पैडिक्स को। तो इसका राइट आंसर क्या हो गया? 20 का सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है मेरे भाई, 23 नंबर का देखिए, कह रहा फलीदार पौधों की जड़ों के आसपास नाइट्रेट की उपस्थिति किसको बढ़ाती है? कह रहा है कि बढ़ाती है कि घटाती है, किसमें हस्तक्षेप करती है? फलीदार पौधों की जड़ों के आसपास नाइट्रेट की उपस्थिति अगर है, कह रहा अगर इसकी उपस्थिति है तो क्या होगा? कह रहा है कि गांठ निर्माण को बढ़ाते हैं, गांठ निर्माण में हस्तक्षेप नहीं करते हैं, नहीं करते हैं, गांठ निर्माण को अवरुद्ध करते हैं, अवरुद्ध नहीं करते हैं, वो बढ़ाते हैं, गांठों के आकार को बढ़ाते हैं, नहीं, गांठ निर्माण को बढ़ाते हैं। किसको? गांठ निर्माण को ये बढ़ा देते हैं, इंक्रीज नोड्यूल फॉर्मेशन, ठीक है, इंक्रीज नोड्यूल फॉर्मेशन। और जानते हैं कि राइजोबियम जो जीवाणु होता है वही तो है कुल मिला के सारा का सारा नौटंकी दिखाने वाला, समझ रहे हैं। अगला क्वेश्चन 24 नंबर का क्वेश्चन क्या कर रहा है, 24 कह रहा निम्न में कौन साधारणतया वायु प्रदूषक नहीं है? कौन साधारणतया वायु प्रदूषक नहीं है? कह रहा CO2 की CO की SO2 hydrocarbon, इसमें कौन वायु प्रदूषक नहीं है? आप जानते हैं CO2 है। इसका सही उत्तर क्या है? CO2, यही जो है वायु प्रदूषक नहीं है। क्वेश्चन नंबर 25 की तरफ बढ़े। क्वेश्चन नंबर 25 क्या कह रहा है? कह टैडपोल से थायराइड ग्लैंड को निकाल देने पर यह क्या होगा? फिर टैडपोल से अगर थायराइड ग्लैंड को निकाल दिया जाए तब क्या होगा? कह रहा है कि तुरंत मर जाएगा, जीवन पर्यंत एक टैडपोल रहेगा, एक बौने मेढक में बढ़ेगा, ऊपर में कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? अगर निकाल दिया जाएगा ना तो थायराइड ग्रंथि से जानते हैं थायरॉक्सिन हार्मोन का स्राव होता है। यह हार्मोन टैडपोल के मेटामार्फोसिस हेतु आवश्यक होता है। किसको? टैडपोल के मेटामार्फोसिस हो आवश्यक होता है। अगर इस ग्रंथि को क्या करेंगे, निकाल देंगे आप, तो थायरॉक्सिन हार्मोन का स्राव क्या हो जाएगा, बाधित हो जाएगा और जीवन पर्यंत ये ऐसे ही रह जाएगा। कैसा? जीवन पर्यंत एक टैडपोल ही रह जाएगा। तो इसका सही उत्तर क्या हो गया? B is the right answer. अगला क्वेश्चन 26 नंबर का क्या कह रहा है? 26 नंबर क्वेश्चन को देखिए, कह रहा अनेक प्राकृतिक रिजर्व बनाए गए हैं ताकि विशेष वन्य जंतुओं की जातियों को संरक्षित किया जा सके। इनमें से सही युग्म पहचानिए। सही युग्म इसमें से पहचानना है, कौन सा युग्म इसमें से सही है, ऐसा कह रहा है। ठीक है, सही युग्म क्या है? कह रहा है काजीरंगा हाथी के लिए है, ऐसा कह रहा है, काजीरंगा हाथी के लिए है, नहीं नहीं ऐसा तो नहीं कह रहा है। यहां पर कच्छ का रन जंगली गधों के लिए है, कह रहा है कच्छ का रन जो है जंगली गधों के लिए है, ऐसा कह रहा है। अब कह रहा है कि गिर का वन बाघ के लिए है, नहीं तो शेर के लिए है ना, गिर गुजरात, समझ रहे हैं, शेर के लिए है। मानस वन्य जीव अभ्यारण्य कस्तूरी मृग नहीं। इसका राइट आंसर क्या है? कच्छ का रन। कच्छ का रन जंगली गधे के लिए है। किसके लिए? जंगली गधे के लिए। इसका बी सही उत्तर है, क्योंकि कच्छ का रन जो है गुजरात प्रांत के कच्छ जिले में स्थित है और विशेष रूप से जंगली गधों का संरक्षण इसमें होता है और इसीलिए यह प्रसिद्ध है। ठीक है, आप जानते हैं जो काजीरंगा है, मैं बता भी काजीरंगा किसके लिए प्रसिद्ध है? विशेष रूप से सींग वाले गैंडे के लिए जाना जाता है, आप जान ही रहे हैं, समझ रहे हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर इसका क्वेश्चन नंबर 27 क्या कह रहा है? 27 तरफ बढ़ते हैं। कह रहा है कि इनमें से कौन सा पक्षी भारतवर्ष के बाहर घोंसला बनाता है, ऐसा कह रहा है। कौन सा पक्षी भारतवर्ष के बाहर घोंसला बनाता है, ऐसा कह रहा है। तो देखिए थोड़ा सा कहीं कहीं इसके प्रति लेकर के ये अपवाद भी रखा गया है, क्योंकि कहीं कहीं यहाँ पर जो आंसर है कह रहा है शुतुरमुर्ग, खंजन चिड़िया, कोयल, कबूतर, तो ऐसा भी कह दिया गया, शुतुरमुर्ग को भी बता दिया गया, लेकिन हमारे हिसाब से इसका जो राइट आंसर है वो क्या होना चाहिए? केवल खंजन चिड़िया होना चाहिए। ठीक है, कौन होना चाहिए? खंजन चिड़िया होना चाहिए। ठीक है, इसका राइट आंसर क्या है? खंजन चिड़िया, क्योंकि यह एक प्रवासी पक्षी है जो प्रायः जाड़े के मौसम में भारत में भी आ जाती है, समझ रहे हैं, भारत में भी आ जाती है। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 28 क्या कह रहा है, इसको देखिए। कह रहा है ऊर्जा का मुख्य नवीनीकरण स्रोत है, नवीकरणीय स्रोत क्या है? ऊर्जा का मुख्य नवीकरणीय स्रोत क्या है, ऐसा कह रहा है। कह रहा है कि फॉरेस्ट है, वन है, कि ईंधन गैस है, मवेशी का गोबर है, कि कोयला है। तो इसका नवीकरणीय स्रोत क्या है? इसका नवीकरणीय स्रोत क्या है? A is the right answer, forest, समझ रहे हैं। चलिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है उसको भी देख लिया जाए। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, 29 नंबर का कह रहा है कशेरुकियों में देह गुहा का निर्माण होता है। कशेरुकियों में कार्डेटा में कह रहा है देह गुहा का निर्माण कैसा होता है, ऐसा कह रहा है। कह रहा है साइजोसिलिक होता है, इंटीरोसिलिक होता है, प्रारंभ में साइजोसिलिक बाद में इंटीरोसिलिक, प्रारंभ में इंटीरोसिलिक बाद में साइजोसिलिक। जी हाँ बिल्कुल, प्रारंभ में इंटीरोसिलिक और बाद में schizocoelic is the right answer, इसका डी सही उत्तर है। अगला देख लीजिए, देखिए इसके बारे में अगर हम बता दें तो जो इकाइनोडर्मेटा है, ब्रैंकियोस्टोमा एम और जो ब्रैंकियोस्टोमा मीन्स का देह गुहा का निर्माण इंटीरोसिलिक होता है। कैसा होता है? इंटीरोसिलिक होता है, समझ रहे हैं। और जबकि एनिलिडा मोलस्का और उच्च जो कशेरुकी हैं उनमें देह गुहा का निर्माण कैसा होता है? साइजोसिलिक होता है। अगला क्वेश्चन नंबर 30 क्या कह रहा है, इसको देखिए। 30 नंबर का कह रहा है वन के बनने के लिए मूलतया क्या आवश्यक होता है? वन के बनने के लिए क्या आवश्यक होता है? कह रहा है उच्च तापमान की प्रकाश की कमी, सूखी धरती, उच्च वर्षा। इसका सही उत्तर क्या होगा मेरे भाई? इसका सही उत्तर है वन के बनने के लिए मूलतः किसकी जरूरत होती है? उच्च वर्षा की। जितना ही ज़्यादा वर्षा होगी उतना ही ज़्यादा क्या होगी, छोटे छोटे पौधे ग्रो करेंगे और फिर वही बड़े पौधों में क्या हो जाएंगे, कन्वर्ट हो जाएंगे। ठीक है, इसका राइट आंसर हो गया डी। क्वेश्चन नंबर 31 की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 31 क्या कह रहा है? कह रहा है द्वितीयक वृद्धि निम्न में से किस पौधे में पाई जाती है? कह रहा है सेकेंडरी ग्रोथ किसमें पाई जाती है? ऐसा अभी ये क्वेश्चन तो आया था ना। कह रहा है एलोए में, कि ड्रेसिना में, कि कह रहा है कि सेंसेवीरिया में, कि उपयुक्त सभी। इसका राइट आंसर है ड्रेसिना। ठीक है, ड्रेसिना बिल्कुल आप इसको तो भूलिएगा नहीं। ठीक है, ड्रेसिना में पाई जाती है। इसका राइट आंसर। अच्छा एक बात और कि मैं आपको अच्छा ड्रेसिना तो है लेकिन एलोए में भी होता है और एलोए के साथ साथ संसेवीरिया में भी होता है, समझ रहे हैं? जी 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 बिल्कुल। इसका सही उत्तर क्या होगा? डी होगा। इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर तो डी होगा, बी नहीं। क्या होगा? डी इसका सही उत्तर रहेगा, D is the right answer, समझ रहे हैं।
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं कि अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है, उसकी तरफ बढ़ते हैं। 32 नंबर का कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा एक कीटभक्षी पौधा है। इसमें से कौन सा एक कीटभक्षी पौधा है ऐसा कह रहा है। कह रहा है कुस्कुटा है कि मोनोट्रैपा है कि ड्रोसेरा है कि यहाँ पर कह रहा है कि ओरोब्रैंकी है। तो इसका राइट आंसर है B is the right answer, ठीक है। अगला देखिए, अगले क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 33 कह रहा है कि अनाक्सी श्वसन की क्रिया सर्वप्रथम किसके द्वारा दर्शाया गया। अनाक्सी श्वसन की क्रिया सबसे पहले किसके द्वारा दर्शाया गया ऐसा कह रहा है मैगुने कह रहा कोस्टीचेव के द्वारा कि क्लीन के द्वारा कि पेफर के द्वारा। इसका राइट आंसर क्या है? अनाक्सी श्वसन जो है ये शब्द वैज्ञानिक कोस्टीचेव द्वारा सन 1902 में दिया गया था। कब दिया गया था? 1902 में दिया गया था, ठीक है। और इसका जो राइट आंसर होगा बिल्कुल यही होगा, बी ही होगा, ठीक है, कोस्टीचेव। अगला क्वेश्चन नंबर 34 क्या कह रहा है उसको देख लीजिए। 34 नंबर का क्वेश्चन, अब 34 नंबर में यहाँ कह रहा है कि जंतु शरीर में सबसे तीव्र गति से कार्य करने वाला एंजाइम है। जंतु शरीर में सबसे तीव्र गति से कौन सा एंजाइम कार्य करता है? कह रहा है cytochrome oxygen succinase dehydrogenase RNA polymerase carbonic anhydrase. इसका राइट आंसर है carbonic anhydrase, D is the right answer. D इसका सही उत्तर है कार्बोनिक एनहाइड्रेज, क्योंकि यही सभी सबसे तीव्र गति से कार्य करने वाला एंजाइम होता है, समझ रहे हैं। इसका जो टर्नओवर मान है वो 36 मिलियन होता है, समझ रहे हैं कितना, 36 मिलियन होता है। अगला देख लीजिए क्वेश्चन क्या कह रहा है उसको देखिए। 35 नंबर का कह रहा है दुर्लभ संकर पादपों को बचाया जा सकता है। जो दुर्लभ पादप संकर हैं उसको कैसे बचाया जा सकता है? कह रहा है परागकण संवर्धन द्वारा कि भ्रूण संवर्धन द्वारा कि जैव द्रव्य संवर्धन द्वारा कि इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर क्या होगा मेरे भाई? इसका राइट आंसर है भ्रूण संवर्धन द्वारा बचाया जा सकता है, एम्ब्रियो कल्चर द्वारा इसे बचाया जा सकता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। 36 नंबर का कह रहा है एक दलहन फसल उगाई जाती है दो अनाज फसलों के बीच में इसकी क्षतिपूर्ति के लिए। किसकी क्षतिपूर्ति के लिए एक दलहन फसल उगाई जाती है ऐसा कह रहा है। कह रहा है कि जल की क्षति के लिए, कि नाइट्रोजन की क्षति को पूरा करने के लिए, सल्फर की क्षति को पूरा करने के लिए, फास्फेट। तो इसका राइट आंसर है नाइट्रोजन की क्षति को पूरा करने के लिए, आप जानते ही हैं, समझ रहे हैं। यह क्वेश्चन तो बिल्कुल कई बार भी आ चुका है, ठीक है। अगला देख लीजिए, अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है उसको देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 37 कह रहा है कि पूरा काल में पाई जाने वाली वनस्पतियों का अध्ययन जिस शाखा में करते हैं उसको क्या कहते हैं। पूरा काल में पाई जाने वाली वनस्पतियों का अध्ययन जिस शाखा में करते हैं उसे क्या कहते हैं? क्या टेरिडोलॉजी, पैलियोबॉटनी, न्यूरोलॉजी की आर्कियोलॉजी। इसका सही उत्तर क्या होगा, समझ रहे हैं। देखिए अगर पूरा काल पूरा वनस्पति अगर आ गया तो वहां पैलियोबॉटनी को नहीं भूलिएगा, समझ रहे हैं। पैलियोबॉटनी को तो आप भूलिए भी नहीं करिएगा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, समझ रहे हैं कौन सा, palaeobotany is the right answer. अगला देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगला क्वेश्चन नंबर 38 क्या कह रहा है, कह रहा है इनमें से कौन विश्व प्रसिद्ध पुरा वनस्पति शास्त्री हैं। इसमें से कौन विश्व पुरा वनस्पति शास्त्री कौन है ऐसा कह रहा है। कह रहा है कि प्रोफेसर SR कश्यप ही तो ब्रायोलॉजिस्ट है। कह रहा है जेसी बोस नहीं, बीरबल साहनी और केसी मेहता ये माइकोलॉजिस्ट है। तो इसका राइट आंसर क्या है? Birbal Sahni is the right answer, professor Birbal Sahni. जानते हैं कि प्रोफेसर बीरबल साहनी जो है पूरा वनस्पति शास्त्री थे और इनके नाम से जो है हम आपको बता दें ये फादर ऑफ इंडियन पैलियोबॉटनी भी इनको कहते हैं, फादर ऑफ इंडियन पैलियोबॉटनी। और जो पूरा बीरबल साहनी पूरा वनस्पति संस्थान जो है वो कहाँ स्थित है? वो लखनऊ में स्थित है, इन्हीं के नाम पर है। क्वेश्चन नंबर अगर हम देखें क्वेश्चन नंबर 39 क्या कह रहा है उसको देखें। क्वेश्चन नंबर 39 कह रहा है भारतीय पुरावनस्पति के जनक हैं। अब देखिए मैंने बताया ना कि फादर ऑफ इंडियन पैलियोबॉटनी कौन है, तो यही है कौन? Birbal Sahni is the right answer. इसका सही उत्तर क्या है? A, Birbal Sahni is the right answer. अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है उसको देखिए। क्वेश्चन नंबर 40 कह रहा है एपीकल्चर क्या है? एपीकल्चर बताइए क्या है। कह रहा है कि जलीय जंतुओं का पालन, लाख कीट का पालन, मधुमक्खी का पालन, प्राण का पालन। तो इसका राइट आंसर क्या है? सी, मधुमक्खी का पालन is the right answer, culture of honey bee. ठीक है, क्वेश्चन नंबर 41 की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 41 क्या कह रहा है? कह रहा है वृद्धावस्था और वृद्धिकरण के विषय में जिस शाखा द्वारा ज्ञान प्राप्त होता है उसे क्या कहते हैं? वृद्धावस्था और वृद्धिकरण के विषय में जिस शाखा द्वारा ज्ञान प्राप्त होता है उसे क्या कहते हैं? कह रहा है पैथोलॉजी कहते हैं, एम्ब्रियोलॉजी, जेरेंटोलॉजी की इकोलॉजी। इसका सही उत्तर क्या है मेरे भाई? इसका राइट आंसर आप बता दीजिए कि इसका सही उत्तर क्या होगा। इसका राइट आंसर है जेरेंटोलॉजी। क्या है? Gerontology is the right answer, C इसका सही उत्तर है जेरेंटोलॉजी। देखिए वृद्धावस्था वृद्धिकरण के लिए विषय में ज्ञान उपलब्ध कराए जाने वाली शाखा जो होती है जरा विज्ञान या जेरेंटोलॉजी ही कहलाती है, समझ रहे हैं। इसके अंतर्गत शरीर में होने वाले भौतिक परिवर्तन और मांसपेशियों में परिवर्तन, कंकाल तंत्र में परिवर्तन तथा हार्मोन प्रणाली के परिवर्तन, इन सभी का अध्ययन किया जाता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 42 क्या कह रहा है? 42 को देखिए, क्वेश्चन नंबर 42 कह रहा है जैव प्रौद्योगिकी द्वारा कैंसर के इलाज के लिए उत्पन्न की गई औषधि कौन सी है? जैव प्रौद्योगिकी द्वारा, name the drug produced through biotechnology for cancer treatment. Biotechnology द्वारा जो कैंसर के उपचार के लिए जो बनाई गई है औषधि उसका क्या नाम करा है? इंसुलिन है, इंटरफेरॉन है कि HGH है कि TSH है? इसका सही उत्तर क्या है भाई? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर है इंटरफेरॉन। ठीक है, क्या है? इंटरफेरॉन। ये बहुत ही आता है, किसी न किसी रूप में पूछ ही लिया जाता है इंटरफेरॉन, समझ रहे हैं। चलिए अगला क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 43, उसको देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 43 की तरफ बढ़ते हैं कि 43 नंबर का क्वेश्चन क्या कह रहा है। कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन अनुवांशिक इंजीनियरिंग से संबंध है, समझ रहे हैं, जेनेटिक इंजीनियरिंग से किसका संबंध है। कह रहा है गाल्जी उपकरण का कि माइटोकॉन्ड्रिया, प्लाज्मिड, लाइसोसोम। तो इसका राइट आंसर है plasmid, C is the right answer. Plasmid का कनेक्शन है किससे? जेनेटिक इंजीनियरिंग से। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है उसकी तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 44 कह रहा है आंतरिक रसांकुरों की रक्त वाहिकाएं अवशोषित नहीं कर सकती हैं। The blood capillaries are intestinal villi can not absorb. क्या अवशोषित नहीं कर सकती? कह रहा है फैटी एसिड और ग्लिसरॉल, ग्लूकोज, लवण, अमीनो एसिड। तो किसको अवशोषित नहीं कर सकती हैं भाई? इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? इसका राइट जो आंसर है वो है ए, फैटी एसिड और ग्लिसरॉल का अवशोषण नहीं कर पाती हैं, फैटी एसिड और ग्लिसरॉल, समझ रहे हैं।
चलिए अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है, 45 नंबर का क्वेश्चन, उसको देखिए। कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसका प्रयोग आनुवंशिक इंजीनियरिंग में किया जाता है, किसका उपयोग जेनेटिक इंजीनियरिंग में किया जाता है। कह रहा है ई कोलाई का, कि एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेसियंस की, दोनों की, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर दोनों का, ई कोलाई का भी उपयोग किया जाता है, एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेसियंस का भी उपयोग किया जाता है। तो इसका राइट आंसर है सी, दोनों। ठीक है, इसका राइट आंसर क्या हो गया, बोथ ऑफ these, इनमें से दोनों। ठीक है, क्वेश्चन नंबर हम 46 की तरफ बढ़े। क्वेश्चन नंबर 46 क्या कह रहा है, इसको भी देखिए। क्वेश्चन नंबर 46 क्या कह रहा है, अब यहां कह रहा है कोशिकाओं के किसके संपर्क में होने से डीएनए में पिरिमिडीन डाइमर बनते हैं। लीजिए भैया, ये क्वेश्चन थोड़ा घुमा दिया। कोशिकाओं के किसके संपर्क में होने से डीएनए में पिरिमिडीन डाइमर बनते हैं, ऐसा कह रहा है पराबैंगनी प्रकाश, कॉस्मिक किरणें, एक्स किरणें, गामा किरणें। तो इसका सही उत्तर क्या है मेरे भाई, इसका राइट आंसर है अल्ट्रावायलेट प्रकाश। ठीक है, is the right answer. अगला देखिए, अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है उसको देखिए, 47 नंबर का, ऐसे जंतु को जिसके अंदर बाह्य जीन प्रवेश कराई गई हो क्या कहते हैं। ऐसे जंतु जिसके अंदर बाह्य जीन प्रवेश कराई गई हो उसे क्या कहते हैं, कह रहा है टेरेटोजेनिक कहते हैं, ट्रांसजेनिक, म्यूटाजेनिक, यूजेनिक। इसको क्या कहें, जिसके बाहर से जीन प्रवेश कराई गई उसे कहते हैं ट्रांसजेनिक। ठीक है, क्या कहते हैं, ट्रांसजेनिक जीव कहलाते हैं। इसका राइट आंसर हो गया B, transgenic is the right answer. ठीक है, देखिए आप जानते हैं कि ऐसे जंतु जिसके अंदर बाह्य जीन प्रवेश कराई जाती है उसे ट्रांसजेनिक जीन कहते हैं। और जेनेटिक इंजीनियरिंग द्वारा जब किसी भी जंतु या पौधे में इसके डीएनए का परिवर्तन कर दिया जाता है तो नए परिवर्तन डीएनए वाले पौधे या जंतु ट्रांसजेनिक ही कहलाते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है उसको देखिए, 48 नंबर का कह रहा है कि पूर्ण सख्तता का सिद्धांत दिया गया था। पूर्ण सख्तता ये क्या है, देखिए totipotency was given by, concept of totipotency. Totipotency का कॉन्सेप्ट किसने दिया था, कह रहा है स्टीवर्ट ने, कि हिप्पोक्रेटस ने, कि हैबरलैंड ने, कि डार्विन ने। इसका सही उत्तर है हैबरलैंड। ये बहुत बार आया है क्वेश्चन हैबरलैंड द्वारा। ठीक है, कौन, हैबरलैंड, क्योंकि जानते हैं कि जो हैबरलैंड था, सॉरी हैबरलैंड थे, हम आपको बता दें ये कैसे थे, ये जो है एक जर्मन वनस्पति शास्त्री थे। ठीक है, और ये इन्होंने अपना सिद्धांत 1902 में ही दिया था। ठीक है, कब दिया था, 1902 में। चलिए अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है, क्वेश्चन नंबर 49 की तरफ बढ़ते हैं। कह रहा है कि भारत का सबसे अधिक रेशम उत्पादन वाला राज्य है। भारत का सबसे अधिक रेशम उत्पादन वाला राज्य कौन सा है, ऐसा कह रहा है। कह रहा है कि कर्नाटक है, कि बिहार है, कि असम है, कि बंगाल है। बताइए कौन है इसमें सबसे ज्यादा जो रेशम का उत्पादन करता है। इसका राइट आंसर होगा कर्नाटक। ठीक है, क्या है, Karnataka is the right answer. इसका सही उत्तर क्या है, कर्नाटक। अगला देख लीजिए, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, 50 नंबर का। 50 नंबर का क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है गॉसिपियम हिर्सुटम है। गॉसिपियम हिर्सुटम है क्या है, पुराने विश्व की फसल तथा द्विगुणित, पुराने विश्व की फसल तथा चतुर्गुणित, नए विश्व की फसल तथा द्विगुणित, नए विश्व की फसल तथा चतुर्गुणित। इसका राइट आंसर क्या होगा मेरे भाई, इसका सही उत्तर है न्यू वर्ल्ड कॉटन है। समझ रहे हैं, नए विश्व की फसल, न्यू वर्ल्ड क्रॉप एंड टेट्राप्लॉयड है, अर्थात इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है डी। ठीक है, D is the right answer. ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 51 क्या कह रहा है उसको देखिए। कह रहा है पोलियो प्रतिरक्षा टीका किसके द्वारा विकसित किया गया? पोलियो प्रतिरक्षा टीका किसके द्वारा विकसित किया गया? कह रहा है एडवर्ड जेनर की, डॉक्टर साल्क की, जे लेडरबर्ग की, लैंड स्टीनर। इसका सही उत्तर क्या है मेरे भाई? इसका राइट आंसर है डॉक्टर साल्क। ठीक है, doctor Salk is the right answer. इनके द्वारा पोलियो प्रतिरक्षा टीका विकसित किया गया था। ठीक है, किसके द्वारा? डॉक्टर साल्क के द्वारा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है उसको भी ध्यान दे लिया जाए। 52 नंबर का कह रहा है कौन सा रोग ऑन्कोजीन की सक्रियता से होता है? ऑन्कोजीन की सक्रियता से कौन सा रोग होता है ऐसा कह रहा है भाई। तो कौन सा रोग होता है? कह रहा है हैजा, टीबी, विषाणु फ्लू, कैंसर। तो इसका राइट आंसर है कैंसर होता है। क्या होता है? कैंसर होता है, समझ रहे हैं। इसका राइट आंसर हो गया B, B is the right answer. अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 53 क्या कह रहा है? कह रहा है कि भारतीय लाख शोध संस्थान कहाँ है? भारतीय लाख शोध संस्थान कहाँ है? कह रहा रांची में, कि मैसूर में, कि देहरादून में, कि नागपुर में। इसका राइट आंसर है रांची में। कहाँ है? रांची में है। ठीक है, इसका राइट आंसर क्या होगा? रांची। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 54 क्या कह रहा है? कह रहा है इनमें से कौन सी मछली खाने योग्य नहीं है? इनमें से कौन सी मछली खाने योग्य नहीं है? कह रहा है वेलगो नहीं है, कि नोटोप्टेरस नहीं है, कि टेट्राओडान नहीं है, कि लेबियो। बिल्कुल ये सब रोहू हो तो खाते हैं आप, समझ रहे हैं। <laughs> इसको तो पा जाएं तो आप ऐसे खींच देंगे कि पता ही नहीं चलेगा उसका, अब पड़ोसी वाला भी नहीं जान पाएगा भैया आज क्या बना था, आज इन्होंने क्या खा लिया। तो इसका राइट आंसर क्या है? इसका राइट आंसर है टेट्राओडान। ठीक है, Tetraodon is the right answer C. यह खाने योग्य मछली नहीं है। देखिए क्या है, ये खाने योग्य नहीं है क्योंकि इसके शरीर में विभिन्न भागों में न्यूरोटॉक्सिन नामक रसायन होता है जो टेट्रोडॉक्सिन के नाम से जाने जाते हैं, समझ रहे हैं। इसको अगर खा लिए ना पैरालिसिस हो जाएगी, मनुष्य जो है सीधे प्यारे हो जाएंगे। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 55 कह रहा है कि अनुरंजक व्यवहार एक प्रकार का है। अनुरंजक व्यवहार क्या है? कह रहा है टैक्सिस है कि काइनेसिस है, फिक्स्ड एक्शन पैटर्न है कि इंप्रेशन है। मतलब courtship behaviour a form of. ठीक है, कोर्टशिप बिहेवियर क्या है? तो कोर्टशिप बिहेवियर क्या है? ये है फिक्स एक्शन पैटर्न। क्या है? फिक्स एक्शन पैटर्न है, समझ रहे हैं। जानते हैं कि इसमें किसी प्रकार की उत्तेजना के कारण एक क्रमबद्ध गतिविधियां प्रारंभ हो जाती हैं और ये टैक्सिस एवं काइनेसिस की तुलना में अधिक जटिल प्रक्रिया हो जाती है, क्योंकि आप जानते हैं कोर्टशिप जो बिहेवियर होता है इसके दौरान जब कोई नर तथा मादा एक दूसरे से आकर्षित होते हैं तो दोनों में से एक अपनी विशिष्ट क्रमबद्ध गति या क्रियाओं द्वारा प्रभावशाली सहचर को आकर्षित करने का प्रयास करने लगता है। समझ रहे हैं, आप लोगों की बात नहीं कर रहा हूँ, आप लोग परेशान नहीं होइएगा, समझ रहे हैं। देखिए अगला क्या है, क्वेश्चन नंबर 56 कह रहा है आनुवांशिक इंजीनियरिंग द्वारा उत्पादित दूसरी पीढ़ी के टीकों को निम्नलिखित में से किसके खिलाफ प्रयुक्त किया गया है? किसके खिलाफ प्रयुक्त किया गया है ऐसा कह रहा है। कह रहा है कि हेपेटाइटिस बी, हर्पिस विषाणु, हेपेटाइटिस बी तथा हर्पिस दोनों के लिए, केवल पोलियो वायरस के लिए। तो इसका राइट आंसर क्या है? बोथ, हेपेटाइटिस बी और हर्पिस दोनों के लिए। ठीक है, सी इसका सही उत्तर है, C is the right answer. ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है उसको भी देख लिया जाए। भाई कह रहा है 40 डिग्री 35 से 40 डिग्री सेल्सियस तापमान तक एंजाइमी अभिक्रिया की दर बढ़ती है। मतलब 35 से 40 डिग्री सेल्सियस तापमान तक एंजाइमी अभिक्रिया की दर बढ़ती है प्रत्येक। कह रहा है कितने डिग्री सेल्सियस की वृद्धि करने पर? कह रहा है 10 डिग्री सेल्सियस तापमान की वृद्धि करने पर, 10 की कमी करने पर, 5 की कमी करने पर, 5 की वृद्धि करने पर। तो इसका सही उत्तर क्या है? देखिए कहीं कहीं बुकों में तो इसमें 10 भी लिख रखा है, समझ रहे हैं, और कहीं कहीं 5 लिख रखा है। जो आयोग ने माना है वो माना है 5। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? 5 डिग्री सेल्सियस तापमान की वृद्धि करने पर। ठीक है, C is the right answer, इसका सही उत्तर है सी। अगला क्वेश्चन देखिए 57 58 नंबर का, कह रहा है C4 पौधों में किसकी कोशिकाओं में हैच एवं स्लैग चक्र संपन्न होता है? ठीक है, हैच स्लैग चक्र किस कोशिकाओं में संपन्न होता है ऐसा कह रहा है। तो कह रहा है बंडल सीथ में कि जाइलम पैरेन्काइमा, मीजोफिल की इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या है? मीजोफिल में। ठीक है, हैच और स्लैग साइकिल जो प्लांट में कंप्लीट होती है किसमें? मीजोफिल कोशिकाओं में होती है। C is the right answer. ठीक है, अगला क्वेश्चन नंबर 59 क्या कह रहा है उसको देखिए। 59 नंबर कह रहा है फेलोजन के बाहर की तरफ कटे हुए कोशिकाओं को क्या कहते हैं? फेलोजन के बाहर जो कटी हुई कोशिकाएं होती हैं कह रहा है उसको क्या कहते हैं? कह रहा है कि उसे फेलोडर्म कहते हैं, कि फेलम कहते हैं, पेरीडर्म, डर्मेटोजन। उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं फेलम। क्या कहते हैं मेरे भाई? उसे कहते हैं फेलम। इसका बी इसका सही उत्तर है। ठीक है, क्योंकि फेलोडर्म, फेलोजन तथा फेलम तीनों के सम्मिलित रूप से ही पेरीडर्म, जो पेरीडर्म कहलाता है, तीनों का संयुक्त रूप होता है। फेलोडर्म होता है, फेलोजन होता है और फेलम, तीनों को मिलाकर के क्या कहते हैं? पेरीडर्म कहते हैं। अगला क्वेश्चन 60 नंबर का क्या कह रहा है उसको देखिए। 60 नंबर का क्वेश्चन कह रहा है इक्विसीटम में संवहनीय नलिकाएं उपस्थित होती हैं। इक्विसीटम में कह रहा है संवहनीय नलिकाएं उपस्थित होती हैं। In Equisetum stem vallecular canal are present. कह रहा है below furrow, below ridges, in the centre of stem, all over the stem. तो इसका राइट आंसर क्या होगा? बिलो फरो, खांच के नीचे। कहाँ होती हैं? खांच के नीचे होती हैं। कौन? वैलिकुलर कैनाल्स कहाँ उपस्थित होती हैं? खांच के नीचे उपस्थित होती हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन देख लीजिए। अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है? 61 नंबर का क्वेश्चन कह रहा है कि लेग्यूमिनेसी कुल को 3 उपकुलों में बांटने का आधार है। लेग्यूमिनेसी जो कुल है उसको 3 कुल में बांटने का आधार क्या है? कह रहा है बाह्य दलपुंज है कि दलपुंज एवं पुमंग है कि जायांग है कि बाह्य दलपुंज दलों का विन्यास है। इसका सही उत्तर क्या है मेरे भाई? इसका राइट आंसर है कोरोला एंड एंडोसियम। ठीक है, कौन? कोरोला एंड एंडोसियम होता है। कौन कौन? कोरोला और एंड्रोसियम। जिसका राइट आंसर हो गया बी। समझ रहे हैं कौन? बी। अगर हम 3 उपकुल की बात करें तो जो 3 उपकुल है, हम आपको बता दें जो इसमें 3 उपकुल है वो कौन कौन से, जैसे फैबेसी हो गया, इसी पैपेलियोनेसी कहते हैं, और सेजलपिनेसी हो गया, और मेमोसाइडी हो गया। ठीक है, तो ये 3 उपकुल होते हैं इसमें। अब 62 नंबर का क्वेश्चन क्या कह रहा है? कह रहा है कि लेगुमिनेसी कुल आर्थिक रूप से महत्वपूर्ण है। कौन? लेगुमिनेसी, दलहनी वाला। क्या? क्योंकि इसके सदस्य उत्पादन करते हैं। किसका उत्पादन करते हैं? कह रहा है अनाज का, रेशे का, तेल का, दालों का। तो किसका उत्पादन करते हैं? दाल का। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो गया? डी। डी इसका सही उत्तर है, क्योंकि ये किसका उत्पादन करते हैं? दाल का। ठीक है, अरहर, मसूर, उड़द, मूंग, मटर, चना, ये सभी जो है इसी में आते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 63 क्या कह रहा है, कह रहा है घासों में अत्यधिक पुनरुद्भवन क्षमता होती है। किसमें? घास में। बहुत तेजी से ग्रो करते हैं ना, क्योंकि ये होते हैं, क्या होते हैं, प्रभावी जाति होते हैं, तेज वृद्धि करने वाले होते हैं, लगातार काटे जाते हैं कि राइजोमेटस, ठीक है, राइजोमेटस। तो इसका सही उत्तर क्या है? बिल्कुल इसका जो राइट आंसर है हम आपको बता दें, इसका राइट आंसर राइजोमेटस, ठीक है, क्या? राइजोमेटस। अब आप सोचेंगे ई का है, ई का हो गया राइजोमेटस। मैं बताता हूं कि घासों में देखिए अत्यधिक जो सक्रिय जो वृद्धि होती है इंटरकैलरी मेरिस्टेम पाया जाता है इसमें, इंटरकैलरी मेरिस्टेम के कारण, ठीक है। और जो इन्हें राइजोमेटस बनाता है कौन? इंटरकैलरी मेरिस्टेम ही बनाता है राइजोमेटस। और इसी कारण इनमें जो है रिजनरेशन की क्षमता भी होती है। क्वेश्चन नंबर हम 64 की अगर बात करें तो कह रहा है कौन सा कथन सही है, कौन सा कथन इसमें से सही है, ऐसा कह रहा है, कौन सा कथन इसमें से सही है। कह रहा है कि जंतु व्यवहार का अध्ययन इक्थियोलॉजी कहलाता है, अंतरक्रियाएं उपार्जित होती हैं, संयोजन पूर्णतः आनुवंशिक होता है, व्यवहार का नियंत्रण प्रेरणा पर आधारित होता है, व्यवहार का नियंत्रण प्रेरणा पर आधारित होता है, ऐसा कह रहा है। तो इसका सही उत्तर क्या होगा मेरे भाई? देखिए वो जो है इक्थियोलॉजी लिखा है, वहां अगर इथियोलॉजी हो जाता, इथोलॉजी, तब सही हो जाता है, ये गलत है, इहू गलत है, इहू गलत है। तो इसका राइट आंसर क्या है? D, use to perform behaviour governed motivation, ठीक है, व्यवहार का नियंत्रण प्रेरणा पर आधारित होता है, डी इसका सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर 65 क्या कह रहा है इसको देखिए, कह रहा है किसी जीव वैज्ञानिक प्रयोग में अपने मूल रूप से प्राप्त आंकड़ों को निम्नलिखित में से किस नाम से जाना जाता है, किस नाम से जाना जाता है? कह रहा है श्रृंखलाबद्ध आंकड़े, बारंबारता, कच्चे आंकड़े, अतिव्यापी आंकड़े। तो इसका सही उत्तर क्या है मेरे भाई? ठीक है, 65 नंबर का क्वेश्चन देखिए कुछ ऐसा भी आ गया, तो इसका राइट आंसर है डाटा, रॉ डाटा, ठीक है, कच्चे आंकड़े, ठीक है, कच्चे आंकड़े इसका सही उत्तर है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है, 66 नंबर का क्वेश्चन कह रहा है कि फैबेसी कुल में बीजांड प्रायः निम्न प्रकार के होते हैं। जो फैबेसी कुल है, फैबेसी अथवा लेगुमिनोसी, कह रहा है इसमें बीजांड किस प्रकार के होते हैं, ऐसा कह रहा है, ठीक है। तो इसमें बीजांड किसे होते हैं, कह रहा है कि एनाट्रापस ये ऐसा होता है ऐसा, तो इसका राइट आंसर होता है कंपाइलोट्राइपस और बाइटेगमिक, ठीक है, बी इसका सही उत्तर है, कंपाइलोट्रापस और बाइटेगमिक होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन की अगर बात करें 67 नंबर का क्वेश्चन, तो वो क्या कह रहा है भाई, 67 नंबर वो क्या कह रहा है, कह रहा है कि विश्व की प्रमुख खाद्य फसल है, विश्व की प्रमुख खाद्य फसल कौन सी, कह रहा है गेहूं है कि मक्का, चावल, जौ, इंडिया का नहीं विश्व की पूछ रहा है। तो इसका विश्व की खाद्य फसल क्या है, वो है गेहूं, क्या है, wheat, wheat is the right answer, A इसका सही उत्तर है, ठीक है। अगला देख लीजिए, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है उसको भी देख लेते हैं। अगला प्रश्न क्या कह रहा है उसको देखिए, कह रहा है कि जाइगोमार्फिक पुष्प होता है, जाइगोमार्फिक पुष्प कैसा होता है, कह रहा है डेल्फिनियम में होता है कि रेनकुलस में होता है, ब्रेसिका में कि आइपोमिया में होता है। तो जाइगोमार्फिक किसमें होता है, ठीक है, जाइगोमार्फिक देखिए एक्टिनोमार्फिक एक होता है और एक होता है जाइगोमार्फिक। ये जाइगोमार्फिक जो परसेंटेज बनाते हैं, मतलब एक ही अक्ष से काटे और दो बराबर भाग में काट जाए तो जाइगोमार्फिक कहलाता है। और जो एक्टिनोमार्फिक होता है किसी भी प्लेन से काटिए दो बराबर भाग में कट जाए, समझ। तो जाइगोमार्फिक किसमें होता है ऐसा कह रहा है, तो ये होता है डेल्फिनियम में, किसमें, डेल्फिनियम में, ठीक है, delphinium is the right answer, ये इसका सही उत्तर है, ठीक है।
अगला देख लीजिए, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है उसको भी देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 69 नंबर क्या कह रहा है, कह रहा है साइकस के पत्रक लीफलेट में अभिकेंद्रीय दशा होती है। साइकस के लीफलेट में कैसी दशा होती है? अब यहाँ थोड़ा सा मैटर यहाँ घुमाने वाला आ गया मेरे भाई, मैटर ये थोड़ा सा घुमा दे रहा है। तो चलो इसको आप लोग हमारे इसमें तो बिल्कुल कमेंट जिसके पास हो बिल्कुल बताते रहिए कमेंट करके, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 70 क्या कह रहा है उसको देखिए। 70 नंबर कह रहा है निम्नलिखित में कौन सा गुण फर्न और साइकस में समान होता है? कौन सा गुण फर्न और साइकस में समान होता है, ऐसा कह रहा है। कौन सा गुण फर्न और साइकस में समान होता है? कह रहा है द्वितीयक वृद्धि और संयुक्त पत्ती, स्पोरोफिल और द्वितीयक वृद्धि, सर्सिनेट वर्नेशन और संयुक्त पत्तियां, सर्सिनेट वर्नेशन और द्वितीयक वृद्धि, सेकेंडरी ग्रोथ। तो इसका राइट आंसर क्या होगा मेरे भाई? इसका जो सही उत्तर है वो है circinate vernation and compound leaf, ठीक है, अर्थात C is the right answer. Circinate vernation and compound leaf is the right answer, इसका सी सही उत्तर है। देखिए फर्न और साइकस दोनों में पिन्नेट जो संयुक्त पत्तियां तथा सर्सिनेट वर्नेशन होता है, समझ रहे हैं। और तरुण अवस्था में साइकस की पत्तियों में सर्सिनेट वर्नेशन पाया जाता है, और फर्न के समान होना इसका एक जो है प्रिमिटिव लक्षण भी हो जाता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर अब 71 क्या कह रहा है उसको देखिए। क्वेश्चन नंबर 71 कह रहा है सहजीवी सहसंबंध निम्न में से किन पौधों में पाया जाता है? एजोला में कि लाइकोपोडियम, इक्विसीटम, साइलोटम, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सहजीवी संबंध कौन दिखाता है? ये दिखाता है एजोला। कौन? एजोला। इसका ए इसका सही उत्तर है कौन? एजोला, समझ रहे हैं, क्योंकि माइकोराइजल सहसंबंध उच्च वर्ग के पौधों के जड़ों तथा कवक के बीच का सहसंबंध होता है। एजोला फर्न कुछ नीले हरे शैवाल जैसे एनाबीना के साथ सहजीवी संबंध भी बना लेता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो गया ए, इसका सही उत्तर है, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर 72 देखिए। क्वेश्चन नंबर 72 क्या कह रहा है उसको देखिए। कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसमें बीजीय प्रवृत्ति की शुरुआत देखा गया? कह रहा है बीजी प्रवृत्ति की शुरुआत किसमें देखा गया, ऐसा कह रहा है। मतलब यहां कह रहा है सीड हैबिट की शुरुआत किसमें देखी गई? तो सीड हैबिट की शुरुआत देखी गई थी सिलेजिनेला में। किसमें देखी गई थी? सिलेजिनेला में। इसका बी इसका सही उत्तर है सिलेजिनेला, समझ रहे हैं। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? कह रहा है कि निम्न में किसे मंकी पजल ट्री के नाम से जानते हैं? मंकी पजल ट्री क्या है? तो कह रहा है एगैथिस है कि आरोकेरिया है, क्रिप्टोमेरिया है कि थूजा है? तो इसका राइट आंसर है आरोकेरिया, ठीक है। इसका सही उत्तर क्या है? Araucaria is the right answer, ठीक है। मंकी पजल इसी को कहते हैं, किसको? आरोकेरिया को। क्वेश्चन नंबर 74 क्या कह रहा है उसको देखिए। कह रहा है निम्नलिखित में से किसमें नर तथा मादा जननांग दोनों एक ही पुष्प में होते हैं? नर तथा मादा जननांग दोनों एक ही पुष्प में किसमें होते हैं, ऐसा कह रहा है, ठीक है। कह रहा है कि खजूर में, कि साइकस में, कि धतूरा में, पपीता में। ये होता है इसका राइट आंसर धतूरा में। किसमें होते हैं? धतूरा में नर तथा मादा एक ही पुष्प पर होते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर 75 क्या कह रहा है? कह रहा है कि उस वैज्ञानिक का नाम बताइए जिन्होंने सर्वप्रथम एंजियोस्पर्म पौधों में निषेचन को बताया था। बताइए, सर्वप्रथम एंजियोस्पर्म निषेचन को जिसने बताया था उसका नाम बताना है उस वैज्ञानिक का। कह रहा है Benda Davis, Edward Strasburger, SG Navashin, ये तो डबल फर्टिलाइजेशन वाले हैं, MS Krebs. इसका राइट आंसर है बी, एडवर्ड स्ट्रासबर्गर, ठीक है। किसने बताया था? स्ट्रासबर्गर ने ही बताया था, ठीक है।
तो इसका राइट आंसर हो गया क्या, B is the right answer. अगला क्वेश्चन नंबर 76 क्या कह रहा है उसको देखिए। 76 नंबर कह रहा है निम्न में किसमें लिटमस प्राप्त होता है, किससे लिटमस प्राप्त होता है? कह रहा है रोसेला मॉन्टेग्नेरी से, परमेलिया परलेटा से, लिकोनेरा सेक्सिकोला से, सिट्रेरिया आइसलैंडिका से। तो इसका राइट आंसर देखिए, जब भी आप रोसेला दिख जाए, रोसेला, ठीक है, रोसेला तो इसी से प्राप्त होती है क्या, लिटमस रोसेला की प्रजातियों से, ठीक है। तो रोसेला मॉन्टेग्नेरी यही इसका सही उत्तर है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर 77 नंबर, उसको देख लीजिए। 77 नंबर कह रहा है जीवाश्म वनस्पति के अध्ययन हेतु भारत में सबसे अच्छा स्थान है। जीवाश्म वनस्पति समझ रहे हैं, कह रहा है कि fossil flora, which is the best site in India to study of fossil flora. कह रहा है अरावली पहाड़ी है, शिवालिक पहाड़ी है, कि विंध्याचल पहाड़ी है, कि राजमहल पहाड़ी है। मतलब ऐसी ऐसी पहाड़ियाँ भी बड़ी मस्त मस्त पहाड़ियाँ हैं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा मेरे भाई, इसका राइट आंसर कौन सी पहाड़ी है, वो है राजमहल पहाड़ी। कौन सी? राजमहल पहाड़ी। इसका डी इसका सही उत्तर है। कौन सा? डी इसका सही उत्तर है, राजमहल पहाड़ी, ठीक है। अगला देख लीजिए क्वेश्चन नंबर क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर 78 का क्या कह रहा है, कह रहा है तेल ग्रंथियां किसकी पत्तियों में पाई जाती हैं, तेल ग्रंथियां किसकी पत्तियों में पाई जाती हैं, ऐसा कह रहा है। कह रहा है सोलेनेसी में होती हैं, कि रूबिएसी में, रूटेसी में, कुकुरबिटेसी में, समझ रहे हैं। तो इसका सही उत्तर क्या है, इसका सही उत्तर है रूटेसी। किसमें? रूटेसी में होती हैं तेल ग्रंथियां, क्योंकि आप जानते हैं इसमें कुछ धब्बेदार तेल ग्रंथियां पाई जाती हैं। इन ग्रंथियों से सुगंधित वाष्पित तैल स्रावित होता है जो इनकी पत्तियों को एक लक्षण गंध प्रदान करता है। जैसे सिट्रस हो गया, सिट्रस पौधा हो गया, संतरा हो गया, नींबू हो गया, तो आप इनको जब तोड़िए नचोड़िए तो कुछ मस्त खुशबू भी आ जाती है आपको, समझ रहे हैं। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 79 नंबर का क्या कह रहा है, कह रहा है कि कायिक प्रवर्धन का प्रमुख लाभ यह है कि यह कायिक प्रवर्धन वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन का मुख्य लाभ क्या है, कह रहा है यह बहुत सरल होता है, विश्वसनीय होता है, अनुवांशिक एक समान संतति देता है, स्वस्थ तथा रोग प्रतिरोधी पौधा होता है। तो बताइए, थोड़ा सा आ गया क्वेश्चन ऐसा कि थोड़ा सा आपकी माइंड को कहीं ना कहीं जो है डाइवर्ट करने का प्रयास कर रहा है। तो कैसा होता है, आनुवांशिकता एक समान संतति देता है। कैसा देता है ये? आनुवांशिकता एक समान संतति यह देता है, ठीक है। कौन सा? वेजिटेटिव प्रोपोगेशन, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 80 क्या कर रहा है, इसको भी देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर 80 कह रहा है निम्न में से कौन सा जीवाणु अमोनिया को नाइट्राइट में परिवर्तित करता है? अमोनिया को किसमें, नाइट्राइट में कौन परिवर्तित करता है, ऐसा कह रहा है। कह रहा है नाइट्रोसोकोकस करता है कि नाइट्रोबैक्टर करता है कि ए तथा बी दोनों करता है कि इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या है, which of the following bacteria oxidize ammonia into nitrite, ठीक है। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा कि अमोनिया को नाइट्राइट में कौन परिवर्तित करता है, तो इसका राइट आंसर है ए, कौन सा? Nitrococcus. Nitrococcus is the right answer, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है, अगले क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो देखिए 81 नंबर का क्वेश्चन कह रहा है निम्न में से आनुवांशिक वाहक है, निम्न में से आनुवांशिक वाहक कौन है? कह रहा काज्मिड है कि फेज है कि प्लाज्मिड है कि इनमें से सभी। तो इसका सही उत्तर क्या है, इनमें से, इसका उत्तर है इनमें से सभी, सभी हैं भाई आनुवांशिक वाहक, समझ रहे हैं, फेज भी है, कॉस्मिड भी है और प्लाज्मिड भी है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 82 की तरफ अगर बढ़े, क्वेश्चन नंबर 82 क्या कह रहा है, कह रहा है डिप्लो इसको देखिए, इंग्लिश देखिए, dephlogisticated air, dephlogisticated air is known as, term dephlogisticated air जो है ये किसके लिए जाना जाता है? कह रहा है ऑक्सीजन के लिए कि कार्बन डाइऑक्साइड के लिए कि वाटर वेपर के लिए, कार्बन मोनोऑक्साइड के लिए, तो किसके लिए जाना जाता है? यह जाना जाता है ऑक्सीजन गैस के लिए। किसके लिए? ऑक्सीजन के लिए यह जाना जाता है, ठीक है। देखिए जो ऑक्सीजन होती है एक रंगहीन गंधहीन गैस होती है जो पानी में बहुत कम घुलनशील है, समझ रहे हैं। यद्यपि जो ऑक्सीजन होती है कि 8 समस्थानिक खोजे गए हैं, समझ रहे हैं कितने? 8 खोजे गए हैं। चलिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर 83 नंबर का, 83 नंबर देखिए कह रहा है कि प्रतिबंध एंजाइम है, मतलब रिस्ट्रिक्शन इंडोन्यूक्लिएज क्या है, ऐसा कह रहा है कि रिस्ट्रिक्शन इंडोन्यूक्लिएज क्या है, ऐसा कह रहा है, ठीक है। कह रहा है कि वह इंडोन्यूक्लिएज जो विशेष स्थल पर डीएनए को विदलित करता है, जी बिल्कुल, यही पहचान करके काटता है वही कहलाता है रिस्ट्रिक्शन इंडोन्यूक्लिएज, समझ रहे हैं, और ऑप्शन की कोई बात ही नहीं है। तो इसका राइट आंसर क्या है? A is the right answer, A इसका सही उत्तर है, ठीक है। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है 84 नंबर का, 84 नंबर में कह रहा है कि पराग कोश संवर्धन की खोज सर्वप्रथम की थी, मतलब anther culture was first reported by, anther culture की खोज सबसे पहले किसने किया था, ऐसा कह रहा है। कह रहा है स्कूग एंड निश्च कि व्हाइट एंड कह रहा है कि गोथैरेट ने किया था, कि कह रहा है कि गुहा और माहेश्वरी ने किया था, कि जौहरी और माहेश्वरी। तो इसका राइट आंसर है गुहा एंड माहेश्वरी, ठीक है। किसने किया था? गुहा और माहेश्वरी ने किया था। तो इसका राइट आंसर क्या हो गया? सी इसका सही उत्तर है। देखिए परागकोश जो संवर्धन की तकनीक होती है ये कैसी है? ये एक सरल तकनीक होती है और इसमें पौधों की कुछ प्रजातियों से अपरिपक्व पराग कोशिका के विभाजन की प्रक्रिया उत्तेजित करना सरल हो जाता है, समझ रहे हैं। इसमें जो परागकोशों की बहुत बड़ी संख्या अनुकूल प्रक्रिया भी देती है, समझ रहे हैं। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है उसको भी देख लीजिए। 85 नंबर कह रहा है कि खरोंच प्रतिरोधी टमाटर को विकसित करने की तकनीक क्या कहलाती है? खरोंच प्रतिरोधी टमाटर को विकसित करने की तकनीकी क्या कहलाती है, ऐसा कह रहा है। कह रहा है कि एंटीसेंस आरएनए तकनीक कहलाती है, एंटीसेंस आरएनए टेक्निक, कि सोमैटिक संकरण कहलाती है, उत्परिवर्तन और चयन, हार्मोनल उपचार। तो इसका सही उत्तर क्या है मेरे भाई? इसका राइट आंसर है ए। क्या है इसका सही उत्तर है ए, ठीक है। A is the right answer, antisense RNA technique. अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 86 क्या कर रहा है? कह रहा है नाड़ी स्पष्टता बीमारी पाई जाती है। नाड़ी स्पष्टता बीमारी किसमें पाई जाती है? कह रहा है पपीता की पत्ती में, बैगन की पत्ती में, टमाटर की पत्ती में, कि भिंडी की पत्ती में, किसमें पाई जाती है नाड़ी स्पष्टता? नाड़ी स्पष्टता बीमारी किसमें पाई जाती है? तो इसका राइट आंसर है लीफ ऑफ लेडी फिंगर। किसमें? भिंडी वाले में, ठीक है। किसमें? भिंडी में पाई जाती है। जानते हैं कि विषाणु जनित यह रोग होता है, समझ रहे हैं। तो क्वेश्चन नंबर 87 क्या कह रहा है इसको देखिए। 87 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन एक परातत्पर जीवी है, ठीक है। Which one of the following hyper parasite, hyper parasite कौन है, ऐसा कह रहा है कि हाइपर पैरासाइट इसमें से कौन है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा मेरे भाई? कि हाइपर पैरासाइट क्या है? कह रहा है कि जीनोप्सेला है, कि सैकुलाइना है, कि यर्सिनिया पेस्टिस है, कि पेडिकुलस है। इसका सही उत्तर क्या है? इसका राइट आंसर है जीनोप्सिला, ठीक है। क्या है? Xenopsylla is the right answer, A इसका सही उत्तर है, ठीक है।
अगर हम इसकी बात करें हाइपर पैरासाइट की, तो ऐसे परजीवी होते हैं जिनका पोषद भी जो है परजीवी होता है, इनका पोषद होस्ट भी परजीवी होता है। मतलब जैसे मान लीजिए कि जू की चीलर खटमल है, समझ रहे हैं, तो वो जिसके ऊपर है वो भी उसके ऊपर चला जाता है, समझ रहे हैं। तो अगला क्या कह रहा है 88 नंबर का क्वेश्चन, उसको देखिए, कह रहा है कि इनमें से कौन एक पौधों की रोग जनित बीमारी नहीं है, कौन पौधों की रोग जनित बीमारी नहीं है, ऐसा कह रहा है। नॉन पैथोजेनिक डिजीज इसमें से कौन सा नहीं है, ऐसा कह रहा है, ठीक है। कह रहा है सिट्रस कैंकर, डाईबैक, मोजैक रोग, ये तो सब वायरस, ये बैक्टीरिया, समझ रहे हैं, ये सब होते हैं। कह रहा है कि खनिज की कमी से होने वाली हरित बीमारी, तो ये कहाँ रोग जनित बीमारी थोड़ी ना है जो खनिज की कमी से होने वाली है। तो इसका राइट आंसर क्या है, chlorosis due to the mineral deficiency, इसका डी सही उत्तर है, समझ रहे हैं, कौन सा, डी इसका सही उत्तर है, ठीक है जी। देखिए ये तो कवक के द्वारा होता है, जो ये डाईबैक है एक फंगस के द्वारा होता है, सिट्रस कैंकर बैक्टीरिया के द्वारा होता है, मोजैक रोग जो है वायरस के द्वारा होता है, और ये तो खनिज की कमी के कारण हो गया, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 89 की तरफ बढ़ते हैं। 89 क्या कह रहा है, कह रहा है कैरोटिनॉइड होते हैं, कैरोटिनॉइड क्या होते हैं, ऐसा कह रहा है, कैरोटिनॉइड क्या होते हैं, कह रहा है लिपिड्स होते हैं कैरोटिनॉइड, कार्बोहाइड्रेट की प्रोटीन, इनमें से कोई नहीं। तो ये कैरोटिनॉइड होते हैं लिपिड, क्या होते हैं, लिपिड, ये इसका सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर 90 की तरफ चलते हैं। 90 नंबर क्या कह रहा है, कह रहा है प्रथम ट्रांसजेनिक पौधा जिसका प्रयोग व्यावसायिक स्तर पर उत्पादन के लिए हुआ था, प्रथम ट्रांसजेनिक पौधा जिसका प्रयोग व्यावसायिक स्तर पर उत्पादन के लिए हुआ था कौन सा था? कह रहा कपास है, टमाटर है, तंबाकू है, चावल है। तो अब इसमें से इसका सही उत्तर क्या है मेरे भाई, समझ रहे हैं, तो इसका सही उत्तर क्या है, इसका सही उत्तर है, आप बताइए इसका राइट आंसर क्या है। इसका राइट आंसर बिल्कुल तंबाकू है। कौन सा है? तंबाकू is the right answer, ठीक है। प्रथम ट्रांसजेनिक पौधा जो है, जो व्यावसायिक स्तर, देखिए व्यावसायिक स्तर कह दिया है, व्यावसायिक स्तर के उत्पादन के लिए हुआ था, तो हुआ था तंबाकू, समझ रहे हैं, कौन सा, तंबाकू था। अब देखिए इसका राइट आंसर क्या हो गया, तंबाकू। अगला क्वेश्चन देखिए 91 नंबर का, थोड़ा सा 91 नंबर क्वेश्चन देखिए, कह रहा है अब यहाँ आ गया पहला सफल ट्रांसजेनिक पौधा कौन था। अब वहां व्यवसायिक स्तर के लिए, अब कह रहा है पहला सफल ट्रांसजेनिक पौधा कौन है, कह रहा है टमाटर है कि बीटी कपास है, सोयाबीन है, सुनहरा चावल है, तो कौन है मेरे भाई, समझ रहे हैं, इसका राइट आंसर क्या है, तो इसका राइट आंसर है बीटी कपास, ठीक है। कौन सा है, बीटी कपास is the right answer, ठीक है, बीटी कपास इसका सही उत्तर है। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है, उसकी तरफ हम बढ़ लेते हैं कि अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है। 92 नंबर का कह रहा है कि पॉलीसिफोनिया में पीढ़ी एकांतरण होता है। जो पॉलीसिफोनिया है इसमें पीढ़ी एकांतरण अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन कैसी होती है। कह रहा है हैप्लोबायोटिक, देखो हैप्लो तो होती नहीं है, डिप्लो से शुरू होता है, समझ रहे हैं, तो इसका ए और बी दोनों नहीं सही है। कह रहा है डिप्लोबायोटिक तथा डाइफेजिक नहीं ट्राइफेजिक, डिप्लोबायोटिक तथा ट्राइफेजिक, जी बिल्कुल डी इसका सही उत्तर है, डिप्लोबायोटिक और ट्राइफेजिक होता है, समझ रहे हैं, diplobiontic and triphasic is the right answer. अगला देखिए क्वेश्चन नंबर क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर 93 कह रहा है पाइनस में बहुभ्रूणता का मुख्य कारण क्या है।
पाइनस में बहुभ्रूणता का मुख्य कारण क्या है, ऐसा कह रहा है। कह रहा है विदलन बहुभ्रूणता मतलब क्लीवेज पॉलीएम्ब्रियानी की रोसेट पॉलीएम्ब्रियानी की बोथ मेथड नन। तो इसका राइट आंसर है क्लीवेज पॉलीएम्ब्रियानी। कैसी पाई जाती है? क्लीवेज पॉलीएम्ब्रियानी पाई जाती है किसमें? पाइनस में, ठीक है। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 94 क्या कह रहा है, इसको देखिए। कह रहा है किसमें you sporangiate लघु बीजाणुधानियां एवं पार्श्व पक्षों युक्त परागकण पाए जाते हैं, ऐसा कह रहा है, ठीक है। किसमें you sporangiate, तो इसका सही उत्तर क्या होगा? You sporangiate लघु बीजाणुधानियां, eusporangiate microsporangia containing wing pollen grain occur in, तो इसका राइट आंसर है क्या? पाइनस। पाइनस इसका सही उत्तर है, ठीक है। कौन है? पाइनस। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन 95 नंबर का क्वेश्चन क्या कह रहा है, इसको देखिए। कह रहा है पेड़ की पंक्ति और बर्फ की पंक्ति के बीच पाए जाने वाली वनस्पतियों को क्या कहा जाता है? पेड़ की पंक्ति और बर्फ पंक्ति के बीच पाई जाने वाली वनस्पतियां क्या कहलाती हैं, ऐसा कह रहा है। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या रहा है? घाटी प्रभाव कहलाता है कि मर्ग कहलाता है कि खुला पर्णपाती वन कहलाता है, सवानाह कहलाता है। तो इसका सही उत्तर क्या है? तो ये कहलाता है एल्पाइन मेड्यू, ठीक है। क्या कहलाता है? एल्पाइन मेड्यू। इसका बी इसका सही उत्तर है एल्पाइन मेड्यू, ठीक है। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन क्या कहते हैं उसको देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 96 कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस लकड़ी का औसत भार सबसे ज्यादा होता है? किस लकड़ी का औसत भार सबसे ज्यादा होता है? कह रहा है चीड़ का होता है कि देवदार की शीशम साल। अब बताइए इसमें सबसे बेहतरीन लकड़ी कौन है जिसका औसत भार सबसे ज्यादा होता है? तो होता है, हम आपको बता दें, सोरिया रोबस्टा का। ठीक, किसका? सोरिया रोबस्टा अर्थात साल का होता है। इसका डी सही उत्तर है। कौन? साल, ठीक है, सोरिया रोबस्टा का। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 97 क्या कह रहा है? कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा कार्बन डाइऑक्साइड को प्रकाश की उपस्थिति में कार्बोहाइड्रेट के रूप में परिवर्तित करता है? कार्बन डाइऑक्साइड को कार्बोहाइड्रेट के रूप में कौन परिवर्तित करता है? नाइट्रोबैक्टर, राइजोबियम की रोडोस्पाइरिलियम की बेसिलस, ठीक है। तो इसका सही उत्तर क्या है भाई? इसका राइट आंसर क्या होगा कि निम्नलिखित में से कार्बन डाइऑक्साइड को कौन प्रकाश की उपस्थिति में परिवर्तित कर देता है? तो इसका सही उत्तर क्या है? रोडोस्पिरिलियम, ठीक है। Rhodospirillum is the right answer. कौन? रोडोस्पिरिलियम, क्योंकि यही कार्बन डाइऑक्साइड को प्रकाश की उपस्थिति में कार्बोहाइड्रेट के रूप में परिवर्तित करता है, समझना। ये एनारोबिक प्रकाश संश्लेषक जीवाणु होता है। क्वेश्चन नंबर 98 क्या कह रहा है उसको देखिए। क्वेश्चन नंबर 98 कह रहा है अनाज के बदले में प्रयुक्त किए जाने वाले पौधे कहलाते हैं। अनाज के बदले में प्रयुक्त किए जाने वाले पौधे क्या कहलाते हैं? कह रहा है वैकल्पिक फसल, छद्म अनाज, प्रच्छन्न अनाज की साइरस, ठीक है, alternative crop, pseudo crop, guessed cereal, cereal. इसका राइट आंसर है स्यूडो सीरियल। क्या कहलाता है? स्यूडो सीरियल, झूठा मूठा वाला, समझ रहे हैं, फॉल्स आप कह सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है उसको देखिए। क्वेश्चन नंबर 99 कह रहा है कि कोहलर तथा माइलस्टीन ने विधि विकसित की। कौन विधि विकसित की थी? कोहलर और माइलस्टीन ने। ऐसा कह रहा है कि कौन सी विधि इन्होंने विकसित की थी। अब बताइए कौन सी विधि विकसित की थी इन्होंने। कह रहा है कि डीएनए फिंगरप्रिंटिंग हेतु, गोल्डन राइस उत्पन्न करने हेतु, मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज उत्पन्न करने हो तो फ्लेवर सेवल टोमेटो। तो इसका राइट आंसर है मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज उत्पन्न करने हो तो सी इसका सही उत्तर है। अब क्वेश्चन नंबर 100 देखिए, 100 क्या कह रहा है, डीएनए फिंगरप्रिंटिंग किसके द्वारा खोजा गया?
कह रहा है कि डीएनए फिंगरप्रिंटिंग किसके द्वारा खोजा गया? तो आप जानते हैं डीएनए फिंगरप्रिंटिंग खोजा गया था अलेक जेफरी के द्वारा। किसके द्वारा? अलेक जेफरी के द्वारा खोजा गया था। इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, अलेक जेफरी, ठीक है, क्योंकि अलेक जेफरी द्वारा 1984 में खोज की गई थी इसकी। और यह एक प्रयोगशाला तकनीकी होती है और जिसका उपयोग जैविक साक्ष्य और आपराधिक जांच में, समझ रहे हैं, इसके लिए किया जाता है। जो विवाद हुआ, जो नकली माता पिता भी रहते हैं, नहीं कहते कि हमारा ये लड़का हमारा है, कोई कह दिया लड़का दूसरे का रहता है, समझ रहे हैं, तो ये सब जांच इसी के द्वारा हो जाता है डीएनए फिंगरप्रिंटिंग के द्वारा। अगला क्वेश्चन 101 नंबर का क्या कह रहा है? कह रहा है पोषक पौधों की टहनियों से प्राप्त कच्ची लाख कहते हैं, कच्ची लाख को कहते हैं, कच्ची लाख को क्या कहते हैं? कह रहा है सैलेक कहते हैं, सीट लाख कहते हैं, बटन लाख की ब्रूड लाख, क्या कहते हैं, कौन सा लाख कहते हैं? तो इसको कहते हैं ब्रूड लाख। क्या कहते हैं? ब्रूड लाख, जब वो एकदम बिल्कुल कच्चा टाइप का रहता है, समझ रहे हैं, तो उसे ब्रूड लाख कहते हैं। अगला क्वेश्चन 102 नंबर का क्या कह रहा है उसको देखिए, कह रहा है इनमें से किस विधि द्वारा जायगोट अथवा प्रारंभिक भ्रूण को फैलोपियन नलिका में स्थानांतरित किया जा सकता है, समझ रहे हैं। अब ये क्वेश्चन 2011 टीजीटी में आया था, 2011 टीजीटी में यह क्वेश्चन आया था, समझ रहे हैं। तो कौन सी विधि है भाई, कौन सी विधि है, ऐसा यह कह रहा है कि कौन सी विधि है जिसके द्वारा जाइगोट अथवा प्रारंभिक जो भ्रूण होता है उसको फैलोपियन नलिका में स्थानांतरित कर दिया जाता है, तो वो विधि है जिफ्ट, ठीक है, ZIFT, सी इसका सही उत्तर है, ठीक है, जाइगोट इंफ्रा फैलोपियन ट्रांसफर, ठीक है, जाइगोट इंफ्रा फैलोपियन ट्रांसफर, यही इसका सही उत्तर है। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन 103 नंबर का क्या कह रहा है, देखिए कह रहा है कि हरित गुलबंद योजना को किस प्रकार के प्रदूषण को रोकथाम के लिए लागू किया गया है? बताइए, हरित गुलबंद योजना को किस प्रकार के प्रदूषण की रोकथाम के लिए लागू किया गया है? कह रहा है वायु प्रदूषण, जल प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण, रेडियोधर्मी प्रदूषण। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर है ध्वनि प्रदूषण। कौन सा? ध्वनि प्रदूषण के लिए, साउंड पोल्यूशन के लिए है। Unwanted sound is called sound pollution, आप जान ही रहे हैं, कहते ही हैं, समझ रहे हैं। चलिए अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है, 104 नंबर का क्वेश्चन, उसको देखिए, कह रहा है कि जिलेटिन से कैप्सूल का निर्माण जंतु के किन भागों को उबाल कर किया जाता है? <clears throat> Gelatin से कैप्सूल का निर्माण जंतु के किन भागों को उबाल कर किया जाता है? कह रहा सींग की खुर, त्वचा, उपर्युक्त सभी। तो इसका सही उत्तर क्या है मेरे भाई? इसका राइट आंसर है सभी को उबाल कर, हॉर्न, हुप्स, स्किन, सभी को उबाल, सींग, खुर, त्वचा, इन सभी को, समझ रहे हैं। तो इसका राइट आंसर क्या हो गया? इसका राइट आंसर हो गया डी, ठीक है, D is the right answer. अगला 105 नंबर का क्वेश्चन क्या कह रहा है, इसको देखिए, कह रहा है कि psi square test विकसित हुआ था, किसने विकसित किया था? कह रहा है कि WS Gosset ने, कि DN इल्हेंस ने, कि कह रहा है कि DJ Finney ने, कि कह रहा है RA Fisher. तो इसका सही उत्तर क्या है, किन्होंने विकसित किया था? इसका राइट आंसर है RA Fisher. RA Fisher ही ने विकसित किया था, क्योंकि साई स्क्वायर टेस्ट का विकास RA Fisher द्वारा ही किया गया था। आप जान ही रहे हैं कि वास्तव में जो ये साई स्क्वायर टेस्ट होता है, साई स्क्वायर टेस्ट सर्वप्रथम वर्ष 1900 में कार्ल पियर्सन द्वारा प्रतिपादित किया था, लेकिन वर्ष 1922 था, 22 में RA Fisher द्वारा इनमें कुछ विशिष्ट सुधार कर दिया गया था, समझ रहे हैं। तो दोस्त आज के हमारे इस लेक्चर में बस यहीं तक रखते हैं और फिर मिलेंगे आप लोगों के साथ नए लेक्चर को नई ऊर्जा के साथ। तब तक लिए ओके, thank you, जय हिंद।